नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। उसमें महत्वपूर्ण अध्याय आपका एक है, एक पार्ट है CDP, ठीक है, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। तो यहाँ पर आपको 30 प्रश्न रहेंगे, चाहे आप 1 से 5 का शिक्षक पात्रता परीक्षा दे रहे हैं, चाहे आप 6 से 8 का शिक्षक पात्रता परीक्षा दे रहे हैं। तो CDP में आप 30 में यदि 20 से में 25 अंक लाना चाहते हैं तो आपके लिए मूल मंत्र है कि आप देखिए यहाँ पर जो है बाजारू किताब नहीं खरीदेंगे, पहला चीज़। दूसरा चीज़, आप जो है यहाँ पर विभिन्न राज्यों का प्रैक्टिस सेट बना लीजिएगा, ठीक है। विभिन्न राज्यों में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा में बाल विकास से प्रश्न पूछे गए हैं उसको आप यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर अप कर लीजिएगा, ठीक है। यदि आपको मिल जाता तो अच्छा बात है, नहीं मिल पा रहा है तो हम यहाँ पर आपको सारे राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा के प्रश्नों का समावेश कर रहे हैं और आपको इसमें डेली तैयारी करवा रहे हैं, ठीक है। तो आपको चाहे वो CDP हो, चाहे आपको हिंदी हो या इंग्लिश हो या सामाजिक विज्ञान या विज्ञान या भाषा, कोई भी चीज़ हो, तो इसी तरह से आपको प्रश्नों का प्रीवियस ईयर सारा कुछ करवा रहे हैं। और साथ में देखिए जो जैक की किताब है ना, JSCERT का, वहाँ से आपको हिंदी का पूरा ग्रामर, वहाँ पर आपको सामाजिक विज्ञान का टोटल नोट्स और विज्ञान को और गणित को टोटल कवर अप देखिए इस तरह से करवाया हुआ है ना कि आप एक बार जब जुड़िएगा तो आपको पता चल जाएगा कि प्रश्न क्या पढ़ा जाए। नहीं तो देखिए आप किताब बाजारू ले लीजिएगा, आपके दिमाग में कुछ आएगा ही नहीं। तो यहाँ पर आपको क्लास, साथ में क्लास भी आपको हम दे रहे हैं, और नहीं तो आप रिकॉर्डेड वीडियो यहाँ से ले लीजिए, टॉपिक वाइज आपका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बना बना हुआ रहेगा। और अभी तो आपको क्लासेस ज्वाइन करवा देंगे। सिर्फ और सिर्फ देखिए 100 विद्यार्थियों के लिए ऑफर है पाँच सौ रुपये में। तो अभी आप जुड़ते हैं तो आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये में सारी क्लास, सारे सब्जेक्ट का नोट्स और सारे क्लासेज का वीडियो, साथ में बात करने की सुविधा, सब कुछ आपको यहाँ पर समझिए तो पाँच सौ रुपये फ्री में दिया जा रहा है। तो आप इतने अगर पैसा खर्च करके यहाँ पर JTET में एक अच्छा मार्क्स स्कोर करते हैं तो आपको लगेगा, क्योंकि देखिए यहाँ आकलन में भी हूबहू नोट्स हमारे भिड़े हुए थे। आकलन में आपको बता दें हूबहू हाथ का लिखा हुआ नोट्स किसी, किसी भी प्रैक्टिस सेट में नहीं भिड़ा था। तो आप सभी अभी के अभी जुड़ जाइए। देखिए हम आपके लिए CDP class 9, CDP का क्लास 9 लेकर के आए हुए हैं, जो कि विभिन्न राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछे गए हैं और सभी प्रश्न आपके परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यहाँ से एक दो प्रश्न आपके निकल के एग्जाम में पक्के आएंगे, ठीक है। यानी आपको यह प्रैक्टिस कर लेना है, सभी प्रश्न को देख लेना है, जिससे कि आपका यहाँ पर CDP जो 30 नंबर का प्रश्न आएगा उसमें आप कम से कम 25-28 स्कोर कर सके, ठीक है। तो इसके पहले का यदि आठों क्लास आपने नहीं देखा है तो आप अवश्य देख लीजिएगा, नहीं तो सारा नोट्स और पीडीएफ यहाँ से परचेज करके क्लासेस ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। चलिए अब प्रश्न है, आप देखते हैं, आप देखते हैं कि एक विद्यार्थी बुद्धिमान है, आप देखते हैं कि एक विद्यार्थी बुद्धिमान है तो आप क्या करेंगे? नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, आप उससे संतुष्ट रहेंगे, आप उससे अतिरिक्त गृह कार्य नहीं देंगे, आप वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह से उसको अनुप्रेरित करेंगे। अगला है ऑप्शन, उसके अभिभावक को सूचित करेंगे कि वह बुद्धिमान है। ठीक है, देखिए एक बच्चा जो है बुद्धिमान है तो आप क्या करेंगे, तो आप इसका राइट आंसर सी होगा, वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह उसे अनुप्रेरित करेंगे। मतलब देखेंगे कि उसका झुकाव किस तरह की ओर है, किसमें बुद्धिमत्ता चल रही है, उसको उसी ओर क्या करेंगे, मोटिवेट करेंगे, अनुप्रेरित करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि वह बच्चा उस क्षेत्र में और अधिक बुद्धिमत्ता से काम कर सके। ठीक है, राइट आंसर सी होगा। अब रही बात कि यह प्रश्न आया कहाँ कहाँ, यह प्रश्न आया कहाँ कहाँ, तो यह प्रश्न यूपी टेट में आया दो बार, सी टेट में आया तीन बार, JTET में आया एक बार, तो ये प्रश्न आया हुआ था। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा। दूसरा प्रश्न है, सीखना समृद्ध हो सकता है, सीखना समृद्ध हो सकता है यदि, नीचे चार ऑप्शन है। तो ये लर्निंग आपको पढ़ना है, लर्निंग टॉपिक पढ़ना है, उस टॉपिक अभी आएगा। ठीक है, सीखना समृद्ध हो सकता है यदि, कब हो सकता है सीखना समृद्ध बताइए। तो यहाँ पर ऑप्शन है, कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग करने से सीखना समृद्ध हो सकता है। अगला ऑप्शन है, वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए, इसके माध्यम से लर्निंग अच्छा हो सकता है। अगला ऑप्शन है, शिक्षण में विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें। जब आप शिक्षक का कार्य कर रहे हो तो उसमें विभिन्न प्रकार के व्याख्या करें और स्पष्टीकरण का प्रयोग करें, तब शिक्षण समृद्ध हो सकता है। अगला है, कक्षा में आवधिक परीक्षाओं की, कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए, आवधिक परीक्षा पर अधिक ध्यान दिया जाए। क्या इसका ऑप्शन होगा सही? ठीक है, देखिए इसका आंसर जो सही है वो आपका बी है, और बी में क्या दिया हुआ था आप देख लीजिएगा। सीखना कब समृद्ध होता है, तो इसका राइट आंसर होगा वास्तविक दुनिया से उदाहरण को कक्षा में लाया जाए। बच्चा या कोई भी कब सीखता है तो जो रियल जहाँ का रहने वाला है वहीं से उदाहरण को कुछ उसके इर्द गिर्द की जगह से कुछ उदाहरण को लाया जाए जिसको वो जानता हो, और वो विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करेंगे। जब वह चीज़ आप लाएंगे तो सभी विद्यार्थी एक दूसरे से क्या करेंगे, अंतःक्रिया करेंगे और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाएंगे। तो इस तरह से सीखना ज़्यादा समृद्ध होता है। ठीक है, तो देखिए बहुत ही बड़ा यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, तो कभी कभी याद रखिएगा बड़ा जिसमें रहता है ना ऑप्शन वो भी सही होता है, तो उसका भी ध्यान रखिएगा और प्रश्न को अच्छा से समझिएगा। ठीक है, राइट आंसर बी हो गया। <clears throat> अगला है, एक शिक्षक को, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य की पूर्ति करता है? एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य की पूर्ति करता है? UP TET, CG TET, MP TET, P TET, यानी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और यहाँ पर पंजाब टेट, सभी में ही प्रश्न आया हुआ है। ठीक है, देखिए शिक्षा समाजशास्त्र से होगा, सामाजिक दर्शन का, सामाजिक दर्शन से आप उसको कर सकते हैं, मीडिया मनोविज्ञान से कर सकते हैं या शिक्षा मनोविज्ञान से कर सकते हैं। ठीक है, तो एक शिक्षक विद्यार्थियों को कब अच्छी तरह से समझ सकता है, क्या उसको जानकारी होना चाहिए? तो एक शिक्षक को यदि शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, एक शिक्षक को जब किसका शिक्षा मनोविज्ञान का जब ज्ञान हो जाए तो वह अपने शिक्षार्थियों को अच्छे ढंग से समझ सकता है। यानी यहाँ पर सबसे पहले एजुकेशन साइकोलॉजी की बात है, तभी एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों को बेहतर समझ सकता है। राइट आंसर डी हो जाएगा, शिक्षा मनोविज्ञान। ठीक है, अगला, परामर्श का उद्देश्य है। परामर्श का उद्देश्य क्या है? यहाँ क्या लिखा हुआ है? परामर्श लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? परामर्श। परामर्श का मतलब क्या है? ठीक है, पहला है बच्चे को समझना, दूसरा है बच्चों की कमियों का कारण पता करना, तीसरा है बच्चे को समायोजन में सहायता प्रदान करना या उपयोग सही। परामर्श का उद्देश्य क्या है? परामर्श का उद्देश्य बच्चों का समझना भी है, बच्चे की कमियों का कारण भी पता करना है, बच्चे के समायोजन में सहायता भी प्रदान करना है। यानी राइट आंसर इसका उपयुक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर इसका उपयुक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, बच्चा किस प्रकार सीखता है? बच्चा किस प्रकार सीखता है? ठीक है, बच्चा किस प्रकार सीखता है आपको बताना है। पुस्तक पढ़कर, परिचर्चा द्वारा, प्रश्न पूछकर, कई प्रकार से बच्चा किस प्रकार सीखता है। असम टेट में आया हुआ प्रश्न था और ये जो है आपका यू टेट, उत्तराखंड टेट में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, तो बच्चा पुस्तक पढ़ करके भी सीखता है, बच्चा परिचर्चा में भाग ले करके भी सीखता है, बच्चा प्रश्न पूछकर भी सीखता है, यानी बच्चा कई प्रकार से सीखता है। वो जब भी क्लास में आ जाए तो समझिए कुछ न कुछ सीख रहा है। तो बच्चा कई प्रकार से सीखता है। इसका राइट आंसर डी होगा कि बच्चा कई प्रकार से सीखता है, यानी तो सभी भी होता है। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। एक अच्छा अध्यापक वह है, एक अच्छा अध्यापक वह है जो कौन है बताना है। ठीक है, एक अच्छा अध्यापक वह है जो कौन है आप देखिएगा। अध्यापन के लिए व्याख्याता विधि का प्रयोग करता है, अध्यापन के लिए व्याख्याता विधि का प्रयोग करता है। दूसरा ऑप्शन है सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है। अगला ऑप्शन है विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है, और उससे आगे है विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। कौन एक अच्छा शिक्षक है आपको बताना है, ठीक है। एक अच्छा अध्यापक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। राइट आंसर है सी नंबर। क्या है? विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। बहुत ही अच्छा चीज है। एक अच्छा अध्यापक वही है जो हर समय विद्यार्थी को सीखने के लिए क्या करते रहता है, मोटिवेट करते रहता है, मोटिवेशन करते रहता है, देते रहता है, प्रेरित करते रहता है, वही एक अच्छा अध्यापक है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। एक अध्यापक की दृष्टि से कौन सा कथन सर्वोत्तम है? यदि आप अध्यापक हैं तो आपकी दृष्टि से इसमें कौन सा कथन सर्वोत्तम है? देखिए अच्छा सब है, लेकिन सर्वोत्तम सबसे बेस्ट कौन कथन इसमें हो सकता है उसको चुनना है, ठीक है। पहला है प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। पहला है प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, बोल रहा है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। पहला है प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। दूसरा है कुछ बच्चे सीख सकते हैं। अगला है अधिकतर बच्चे सीख सकते हैं, और आगे है बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं। एक अध्यापक की दृष्टि से कौन सा इसमें सबसे अच्छा कथन है, ठीक है। तो देखिए एक चीज आपको बता देते हैं, आज के डेट में सभी कोई कुछ न कुछ सीखता है ना, अच्छा खराब भला बुरा सभी को सीखता है। यानी इसका राइट आंसर अगर एक सर्वोत्तम कथन के रूप में देखिएगा तो होगा ए, यानी प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। सब बच्चा में टैलेंटेड होता है जो विद्यालय आ रहा है, प्रत्येक बच्चा सीख सकता है अगर वो ध्यान दे तो, तो प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। यह सबसे उत्तम कथन है, ठीक है। ये प्रश्न आपका देखिए पंजाब टेट में दो बार आया है, पंजाब टेट में दो बार आया है, असम टेट में एक बार आया है और उड़ीसा टेट में एक बार आया है। तो प्रश्न आ रहा है, सभी प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर टिकअप कर लेंगे, कवर अप कर लेंगे और एक बार देख लेंगे, जिससे कि हमको लगे कि क्या-क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, अधिगम को प्रभावित, अधिगम पढ़ेंगे हम लोग, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक कौन है? संचार के साधन, समवयस्क समूह, अध्यापक, परिपक्वता एवं आयु, ठीक है। देखिए जो हम लोग लर्निंग करते हैं ना, लर्निंग, उसको क्या प्रभावित करता है, उसका प्रभावित करने वाला कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर देखिए डी है, परिपक्वता एवं आयु। कोई भी अधिगम को जैसे जैसे बच्चा मैच्योर्ड होते जाता है, ठीक है, जैसे जैसे बच्चा मैच्योर्ड हो जाता है, परिपक्व होने लगता है, तो वह अधिगम को ज़्यादा से ज़्यादा समझने लगता है, अधिगम को ज़्यादा से ज़्यादा समझने लगता है। यह किस पर निर्भर करता है? तो उसका मैच्योरिटी पर ना, किस पर निर्भर करता है? मैच्योरिटी पर। तो परिपक्वता पर? तो परिपक्वता एवं आयु पर अधिगम का प्रभावित होता है व्यक्तिगत कारक। देखिए व्यक्तिगत कारक है तो व्यक्तिगत कारक उसके परिपक्वता एवं आयु पर निर्भर करता है, ठीक है। किस पर निर्भर करता है? परिपक्वता एवं आयु पर निर्भर करता है, याद रखिएगा, ठीक है। ये प्रश्न कहाँ आया? तो ये प्रश्न आपका यूपी में भी आया और सीजी में भी आया, दोनों जगह आया, ठीक है। एकदम आया हुआ प्रश्न ही केवल आप देख के भी अगर प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आपको बहुत कुछ है। सारे सब्जेक्ट का हम करवा रहे हैं, एक का नहीं, सभी सब्जेक्ट का। सिर्फ क्षेत्रीय भाषा सभी का नहीं होगा, लेकिन बाकी सभी सब्जेक्ट को आपको यहाँ पर एकदम इसी तरह से हैंड रिटन नोट्स बना बना के दे रहे हैं। आप एकदम भूलिए नहीं, अच्छा प्रश्न पढ़िए, कम प्रश्न पढ़िए और ज़्यादा प्रश्न भिड़ाइए। ये किससे संभव है? तो इसी से तो संभव है ना, इसी से संभव है आपको कि यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स सारा कुछ मटेरियल जुगाड़ कर दिया गया है। आप यहाँ से जुड़ करके सस्ते दामों पर एकदम पढ़ लीजिए और सभी कोई पास कर जाइए, सभी कोई पास कर जाइए, कोई ज़्यादा फी नहीं रखा गया है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अभी आपके लिए पाँच सौ रुपये चल रहे हैं, तो आप अभी कभी जुड़ जाइएगा, ठीक है। अगला है, सीखने की प्रक्रिया में एक विद्यार्थी बार-बार गलती करता है, उसके लिए कौन सा कथन सर्वोत्तम है? सीखने की प्रक्रिया में एक विद्यार्थी बार-बार गलती करता है, कौन सा कथन सर्वोत्तम है आपको विद्या आपको बताना है, ठीक है। चलिए ऑप्शन है, विद्यार्थी को कभी भी त्रुटि नहीं करना चाहिए। दूसरा ऑप्शन है, त्रुटि अधिगम प्रक्रिया का एक भाग है। तीसरा ऑप्शन है, विद्यार्थी की लापरवाही के कारण त्रुटियां होती है। और लास्ट ऑप्शन है, कभी-कभी विद्यार्थी त्रुटि कर सकता है। ये चार ऑप्शन आपका है, इसमें कौन सबसे बेस्ट है आप बताइएगा, ठीक है। तो देखिए, जो अधिगम होता है, जो अधिगम होता है वो उसमें क्या होता है, हर बच्चे गलती कर बैठते हैं, हर बच्चे गलती कर बैठते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अधिगम है ही, क्या है अधिगम जो है वो है ही किसका? त्रुटि प्रक्रिया का एक भाग। अधिगम जो है किसका है? त्रुटि प्रक्रिया का एक भाग। क्योंकि अधिकतर लोग जो है गलती या त्रुटि करके ही सीखते हैं, अधिकतर लोग गलती या त्रुटि करके ही सीखते हैं, ठीक है। इसलिए अधिगम प्रक्रिया के संबंध में यह कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट होगा? तो सबसे बेस्ट होगा त्रुटि जो है अधिगम प्रक्रिया का ही एक भाग है। त्रुटि क्या है? अधिगम प्रक्रिया का एक समझिए पार्ट है, एक हिस्सा है, एक भाग है। यानी त्रुटि करके ही वह सीखता है और जो त्रुटि करके सीखता है वो अस्थाई सीखता है, वो अस्थाई सीखता है, परमानेंट वो सीख जाता है, ठीक है। तो त्रुटि अधिगम प्रक्रिया का एक भाग है, याद रख लीजिएगा। क्लियर? चलिए अगला देखेंगे।
सीखने का वे कौन सा कारक है जो सीखने को प्रभावित करता है? सीखने के लिए वे कौन सा कारक है जो सीखने को प्रभावित करता है? कौन सा कारक सीखने को ज़्यादा प्रभावित करता है, आपसे पूछ रहा है, ठीक है। चलिए, पहला ऑप्शन है शिक्षणार्थी का शारीरिक एवं मानसिक विकास कैसा है, प्रेरणा और उपलब्धि का अभिप्रेरण स्तर, उत्सुकता और इच्छा शक्ति, या उपरोक्त सभी, ठीक है, उप या उपरोक्त सभी होगा। तो सीखना क्या था आपका, देख लीजिएगा एक प्रश्न, सीखने का कौन कौन से कारक है जो सीखने को प्रभावित करता है, ठीक है। देखिए, सीखने के लिए शिक्षार्थी का शारीरिक और मानसिक विकास अच्छा होना चाहिए। कोई भी चीज़ आपको सीखना है, आपका मानसिक सही नहीं है, आपका शारीरिक सही नहीं है, हर समय आपका तबीयत खराब रह रहा है, मानसिक कमजोरी है, आप किसी चीज़ को सीख पाएंगे नहीं ना, नहीं। इसलिए शिक्षार्थी का शारीरिक और मानसिक विकास किसी चीज़ को सीखने के लिए प्रेरित करता है, ये सही है। अगला है प्रेरणा और उपलब्धि का अभिप्रेरण स्तर। अब विद्यार्थी को क्या करना चाहिए, तो उसको मोटिवेट और उसके सामने जो सामान उपलब्ध है उसको उसी तरह से अभिप्रेरित करना, मोटिवेट करना जो है, ये सीखने का एक प्रक्रिया है। अगला है उत्सुकता और इच्छा शक्ति। देखिए, अब ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है कि अगर आप सिखा रहे हैं, बच्चों में उत्सुकता नहीं है और इच्छा शक्ति नहीं है, तो आप कभी भी नहीं सिखा सकते हैं। इसलिए एक अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए उत्सुकता और इच्छा शक्ति भी होना उसको जरूरी है, नहीं तो वह कार्य अच्छा से नहीं कर पाएगा। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। चलिए, उपरोक्त सभी होगा। अगला, निम्न में, निम्न में से कौन शिक्षण कुशलता से संबंधित है? निम्न में से कौन शिक्षण कुशलता से संबंधित है? ठीक है, शिक्षण कुशलता से संबंधित कौन है आपको बताना है। श्यामपट्ट पर लिखना, प्रश्न को हल करना, प्रश्न पूछना, ये सभी। यूपी टेट में दो बार, सीजी टेट में दो बार, पंजाब टेट में दो बार। देखिए, बार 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 पात्रता परीक्षा में पूछ रहा है। और पात्रता परीक्षा वाला प्रश्नवा खाली जितना राज्य में पूछा है पढ़ के जाइएगा तो आप एकदम सत्तर परसेंट नंबर लेके आइएगा, समझे। एकदम पढ़ लीजिए, सब पढ़ लीजिए, देख लीजिए और पता कर लीजिए। शिक्षण कुशलता के लिए कौन संबंधित है? अगर श्यामपट्ट पर लिखना, आप बताइए, शिक्षण कुशल होगा तब तो श्यामपट्ट पर लिखने जाएगा, ब्लैक बोर्ड पर लिखने जाएगा, कैसे जाएगा कोई बच्चा? कोई बच्चा नहीं जाएगा। आप कितना भी बच्चा को कहते रह जाइए, अगर वो शिक्षण में कुशल नहीं होगा वो श्यामपट्ट पर कभी नहीं जाएगा, चाहे आप पीट के उसको बर्बाद कर दीजिएगा। दूसरा, प्रश्नों को हल करना, प्रश्नों को हल करना, प्रश्न को कौन हल करेगा? जो जानता होगा। तो ये शिक्षण कुशल होगा तब तो होगा ना, तो ये भी शिक्षण कुशलता से जुड़ा हुआ है। अगला है प्रश्न पूछना, अगला है प्रश्न पूछना, तो ये भी आपको शिक्षण कुशलता से जुड़ा हुआ है और राइट है ये सभी, तो इसका जो है ये सभी बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। तो राइट आंसर इसका डी होगा, ये सभी होगा। क्लियर? चलिए अगला देखिए, एक अभिभावक, एक अभिभावक आपसे मिलने के लिए विद्यालय में कभी नहीं आता है, आप क्या करेंगे बताइए। आप बार-बार बच्चा को बोल रहे हैं कि अभिभावक को विद्यालय भेज दो, लेकिन अभिभावक कोई सुधि नहीं ले रहा है, तब आप क्या करिएगा बताइए यहाँ। ठीक है, चलिए ऑप्शन है, बच्चों की अपेक्षा करेंगे, आप जैसा टीचर होगा वैसा, तो आप बच्चे ओकर गार्जियन नहीं आए तो आप बच्चा के निरादन करना शुरू कर दीजिएगा, बच्चा के मारना शुरू कर दीजिएगा, बच्चा के अलग बैठाना शुरू कर दीजिएगा, बच्चा के बात बात पर बोलना शुरू कर दीजिएगा, यही कीजिएगा। चलिए देखिए क्या कीजिएगा, आप ऑप्शन अपने बताइएगा, जैसन टीचर होंगे वैसन लिखा जाएगा। अगला है, अभिभावक को लिखेंगे, अभिभावक के पत्र भेजाइएगा घर लिख करके ना, यही कीजिएगा। चलिए अगला सी, आप उनसे मिलने अपने जाइएगा, स्वयं आप मिलने जाइएगा। बच्चा से बार बार बोले, बार बार रिप्लाई आया, गार्जियन नहीं आ रहे, अब आप क्या कीजिएगा, तो आप स्वयं उनसे मिलने जाइएगा, बताइएगा। अगला, बच्चों को दंड देना शुरू कीजिएगा। क्या सही आंसर था आपका, आप अपने दिल से बताइए। इसका तो राइट आंसर सी होगा। अगर आपका भी राइट आंसर सी आया होगा तो आप समझिए कि एक अच्छा शिक्षक बनने लगे हैं। तो क्या करेंगे, एक अभिभावक यदि बार बार विद्यालय बच्चा के कहने पर भी नहीं आ रहा है तो आपका यह एक शिक्षक नाते, शिक्षक होने के नाते यह एक कर्तव्य बनता है कि आप स्वयं उनसे मिलने, आप स्वयं उसके अभिभावक से मिलने घर जाएंगे। यही इसका राइट आंसर है। ठीक है, स्वयं जाना पड़ेगा आपको। अगला, बच्चों को जिज्ञासा शांत करनी चाहिए। बच्चों में कोई जिज्ञासा है, आपसे कुछ बच्चा पूछ रहा है, तो उसकी जिज्ञासा को कब शांत करना चाहिए? पहला, जब शिक्षक फुर्सत में होइएगा तब जिज्ञासा को शांत कीजिएगा। जब विद्यार्थी में फुर्सत होगा तब, उसके कुछ समय के बाद, या तत्काल जब विद्यार्थी के द्वारा जिज्ञासा की गई हो तब। ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए आप लोग। तो देखिए इसका राइट आंसर ऐसे होगा डी। जिज्ञासा देखिए हर समय नहीं होता है ना, इच्छा हर समय नहीं होता है। तो जब बच्चे के मन में किसी प्रकार की चीज़ जानने की जिज्ञासा आए तो लगभग प्रयास करना चाहिए कि जिस समय उसके मन में ये जिज्ञासा चल रहा हो तत्काल, यदि आप जानते हैं, यदि आप उसका आंसर जानते हैं तो आप तत्काल जब विद्यार्थी के द्वारा जिज्ञासा की गई हो उस समय उसको शांत कीजिए, एकदम तत्काल में उसकी जिज्ञासा को शांत कीजिए। ठीक है, यदि नहीं जानते हैं तो कुछ समय के बाद कीजिए, लेकिन प्रयास कीजिए कि तत्काल। लेकिन यहाँ वैसा नहीं पूछा है, पूछा है विद्यार्थी की जिज्ञासा को शांत कैसे करना चाहिए। तो विद्यार्थी की जगह जिज्ञासा को एकदम तत्काल करना चाहिए जब विद्यार्थी के द्वारा जिज्ञासा उत्पन्न की गई हो। क्लियर हो गया ना? चलिए क्लियर हो गया। अगला प्रश्न है, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए किसका?
अध्यापक विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का या अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, ये तो बहुत बार प्रश्न पूछ दिया है, यूपी टेट में तीन बार, सीजी टेट में दो बार, एमपी टेट में एक बार और पंजाब टेट में दो बार, उत्तराखंड टेट में दो बार। तो एकदम देखिए बार बार पूछा, सब जगह पूछ रहा है, आपके जगह भी हो सके आ जाए। तो शिक्षक को ज्ञान जो होना चाहिए वो सही आंसर इसका जो है वो डी है, यानी शिक्षक को उसके अध्यापन विषय और बाल मनोविज्ञान का ज्ञान होना बहुत ही जरूरी है। मतलब अध्यापन विषय का भी होना चाहिए और बाल मनोविज्ञान का भी जानकारी होना जरूरी है। राइट आंसर इसका और ये डी होगा। ठीक है, ठीक है। अगला, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए। शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? ठीक है, असम टेट में एक बार, सीजी टेट में एक बार, पंजाब टेट में दो बार ना, इस तरह से पूछा गया। शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध कैसा होना चाहिए बताइए। पहला ऑप्शन है स्नेह का, दूसरा ऑप्शन है विश्वास का, तीसरा ऑप्शन है सम्मान का, चौथा ऑप्शन है ये सभी। ठीक है, तो शिक्षक और विद्यार्थी के बीच स्नेह होना ही चाहिए, विश्वास भी होना चाहिए और सम्मान भी होना चाहिए, यानी राइट आंसर ये सभी में जाएगा। राइट आंसर ये सभी में जाएगा, इसका आंसर ये सभी हो जाएगा। ठीक है, अगला, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए के लिए सर्वोत्तम मार्ग है। बच्चों में नैतिकता अगर आप स्थापना करना चाहते हैं उसके लिए सबसे अच्छा साधन कौन है, सबसे अच्छा मार्ग कौन है? उन्हें धार्मिक पुस्तकें पढ़ाना चाहिए, शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना, उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन, उन्हें प्रातःकालीन सभा में भाग लेना, नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बच्चों में नैतिकता की स्थापना करने के लिए शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना। शिक्षक जो है उसके लिए यूनिक होता है, आइडियल होता है। वह जैसे शिक्षक का व्यवहार होगा उसके विद्यालय में शिक्षक का व्यवहार बच्चा उसी तरह का जो है नैतिकता स्थापित करने लगेगा। तो इसका मुख्य रूप होता है शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना। ठीक है, व्यवहार करना। तो इस तरह से हमने यहाँ पर आज इम्पोर्टेंट प्रश्न को देखा जो विभिन्न राज्यों में आए हैं। यानी ये क्लास आपका कौन था, नाइन था। अब आपको नेक्स्ट दिन मिलेगा क्लास टेन। तो आप इसके सारी क्लासेज को जब अटेंड करेंगे आपको इस तरह से हम प्रैक्टिस करवाएंगे कि आपको यहाँ से सारा प्रश्न बनने ही लगेगा। तो आप सारे सब्जेक्ट का यहाँ से ज्वाइन करके नोट्स के साथ अभी क्लास भी चल रहा है, वीडियो भी मिल रहा है, सारा चीज़ मिल रहा है। आप अभी कभी जुड़ करके तैयारी कर लीजिएगा। धन्यवाद।